हेलो स्टूडेंट्स तो आज मैं अपना चैप्टर आगे कंटिन्यू रखती हूँ। तो मैंने कल आपको बताया था उसके डाइजेशन के बारे में, किसमें जो ग्रास खाते हैं, जो घास खाते हैं वैसे उस वाले एनिमल्स में डाइजेशन के बारे में बताया था। तो आज हम पढ़ेंगे feeding and digestion in amoeba. ठीक है, अमीबा में कैसे डाइजेशन होता है, उसका फ़ीड कैसे करता है फ़ूड। अमीबा क्या है, बहुत माइक्रो, सबसे छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है ना, बहुत सूक्ष्म होता है और वह सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होता है। ठीक है, तो उसमें कैसे फीडिंग की जाती है और कैसे डाइजेशन होता है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए, amoeba is a microscopic scopic single cell organism found in pond water. जो अमीबा होता है वो कहाँ पाया जाता है? तालाब में पाया जाता है। ठीक है, तालाब के पानी में पाया जाता है। और क्या होता है, बहुत ही सूक्ष्म होता है, बहुत छोटा होता है, हम अपनी बिना माइक्रोस्कोप से अपनी आँखों से नहीं देख सकते उसको। ठीक है, अपनी नग्न आँखों से उसको नहीं देख सकते। उसके लिए क्या हेल्प ली जाती है, माइक्रोस्कोप लिया जाता है, जिसकी हेल्प से हम देखते हैं। और ये क्या है, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, मतलब एक कोशिका जीव है। ठीक है, और अपना शरीर कैसा है, अपने में तो बहुत सारी कोशिकाएँ पाई जाएँगी, बहुत सारी सेल्स प्रेजेंट होगी, सब एनिमल्स में प्रेजेंट होगी, लेकिन ये इतना छोटा इतना छोटा है, माइक्रो है कि इसमें क्या पाई जाती है, सिर्फ एक सेल्स पाई जाती है। ठीक है, आगे देखिए, amoeba has a cell member amoeba has a cell member membrane a rounded, क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन कहाँ कहाँ पाई जाती है, सेल के चारों तरफ। ये कोई सेल है, उसके चारों तरफ क्या प्रेजेंट होगी, सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी। ठीक है, उसकी वॉल, सेल की वॉल बोलते हैं जिसको। अ राउंडेड मतलब गोल होती है, densest nucleus and many small bubbles like vacuoles. ठीक है, तो यहाँ पे दिखा रखे हैं आपको, स्ट्रक्चर बता रखे two point ten, it's the cytoplasm. जो साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है, किसमें प्रेजेंट होता है, एक कोशिका में प्रेजेंट होता है ना, एक सेल्स में ये ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं ना, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है एक सेल्स में। ठीक है, ये न्यूक्लियस प्रेजेंट है। ये क्या कि फूड वैक्यूल्स, मतलब फूड के वैक्यूल्स हो गए। वैक्यूल्स मतलब पोर्स जहाँ से वो फूड्स को लेगा, है ना। ये क्या हो गया, एगेस्टेड वेस्ट। ठीक है, और ये क्या हो गया, फूड पार्टिकल्स इंगेशन। ठीक है, पार्टिकल्स हो गए ना फूड के। ये स्यूडोपोडियम, ठीक है, ये स्यूडोपोडियम स्ट्रक्चर पाई जाती है वो अमीबा में। तो आप अमीबा के बारे में डिटेल से पढ़ोगे तब उसमें आपको ये आएगा। तो आपको मेन चीज़ है कि इसका ये न्यूक्लियस होता है, ये फूड वैक्यूल्स होते हैं। ठीक है, अब देखिए अमीबा, ये present amoeba continuously changes its shapes and position. जो अमीबा होती है वो अपनी चेंज चेंज करती रहती है, अपनी कंटिन्यूसली लगातार चेंज करती रहती है खुद की स्ट्रक्चर, शेप मतलब शेप मतलब उसकी वो होती है ना खुद के शरीर की स्ट्रक्चर, कभी तो वो पतली हो जाएगी, कभी लंबी हो जाएगी, कभी कैसी तिरछी हो जाएगी, तो उसकी शेप होगी। एंड पोजीशन, पोजीशन मतलब कभी वाटर के पास और कहीं पोजीशन में पहुँच जाएगी, कहीं वाटर के पैंदे में बॉटम में पहुँच जाएगी, कभी कहाँ पे। ठीक है, तो वो पोजीशन होगी। It pushed out one और वन फिंगर लाइक projection called pseudopodium. इसके पास क्या होती है, पुश करती है one and more finger like projection, मतलब फिंगर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाएँगी ऐसी ऐसी, जिसके थ्रू ये क्या करेंगे, स्यूडोपोडिया कहलाएँगे, ठीक है। पी साइलेंट है इसमें, स्यूडोपोडिया बोलते हैं। और फेल्स फीड फॉर मोमेंटम, और उसके सहारे से क्या करेगी, फीट, फीट, फीट हो गया मान लो, इसका पैर हो गया, इसके, इसके हिसाब से क्या करेगी, मूवमेंट करेगी, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाएगी एंड कैप्चर ऑफ फूड, और क्या करेगी, कैप्चर करेगी फूड को, ठीक है। मतलब इसमें ये स्यूडोपोडियम होती है, बहुत सारी पाई जाएँगी, जिसके थ्रू ये क्या होगी, चलेगी, ठीक है, एक स्थान से दूसरे, एक प्लेस से दूसरे प्लेस में पहुंचेगी फूड के लिए। Amoeba feed on some microscopic organism, जो अमीबा होती है, अब वो इतना छोटा है, है ना, बहुत सूक्ष्म है, बहुत ही माइक्रो है, तो वो क्या करेगा, फीड बड़े, बड़े एनिमल को थोड़ी करेगा, किसको करेगा, माइक्रो ऑर्गे-, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म को, ठीक है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या करेगा, फीड करेगा। When it sense food it push out pseudopodia around the food particles and engulf it. जब उसको महसूस होगा कोई फूड है वहाँ पे, कहीं पर जिस जहाँ पे वह रह रहा है उसके पास कोई फूड है, तो वह क्या करेगा, it push out pseudopodium, वो क्या करेगा, अपनी स्यूडोपोडिया होती है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होती है, जिसके थ्रू वो क्या करता है, फीट मान लो इसके जो इसके, इसके, इसके क्या करेगा, इसको पुश करेगा और मूव करेगा, उसके पास पहुंचेगा फूड पार्टिकल्स को और इंगल्फ it, और उसको क्या करेगा, निगल जाएगा। The food becomes trapped in a food vacuoles, जो फूड होगा, जो भोजन होगा उसका उसके अंदर जाएगा तो कहाँ जाएगा, वो पहुंचेगा कहाँ पे, trapped in a food vacuoles, कहाँ पहुंचेगा, फूड वैक्यूल्स में जाके पहुंचेगा, ट्रैप्ड हो जाएगा, है ना। आगे देखिए, digestive juice are secreted into the food vacuoles. जो डाइजेस्टिव जूस होते हैं ना, डाइजेस्टिव जूस मैंने बताया था आपको, ह्यूमंस में बताया था आपको, एनिमल्स में बताया था, जिसके थ्रू वो क्या होती है, न्यूट्रिशन में कन्वर्ट हो जाती है। न्यूट्रिशन से मतलब उसको मान लो उसको डाइजेस्टिव जूस के थ्रू क्या मिल रहा है, उसको प्रोटीन मिल रहा है, जैसे होते हैं सारे न्यूट्रिशन होते हैं, वो मिल रहे हैं उसको। They act on the food and break it down. जो डाइजेस्टिव जूस होते हैं ना, वो फूड वैक्यूल्स में प्रेजेंट होकर क्या करेंगे, फूड को तोड़ देंगे, ठीक है, ब्रेक कर देंगे इनटू सिंपल सब्सटेंस, मतलब सिंपल सब्सटेंस में, क्योंकि साधारण सब्सटेंस में इसको तोड़ देंगे। Gradually the digested food is absorb, और जिसके थ्रू क्या होगा, डाइजेस्टेड फूड हो गए वो एब्जॉर्ब कर लिए जाए, एब्जॉर्ब मतलब अवशोषित कर लिए जाएँगे, ठीक है। एब्जॉर्ब मतलब जैसे कि किसी चीज़ को एब्जॉर्ब कर लेना। अब मैं मान लो मैं वाटर को एब्जॉर्ब कर रही हूँ, तो मैं क्या कर रही हूँ, ड्रिंकिंग कर रही हूँ, उसको पी रही हूँ अच्छी तरह, एब्जॉर्ब हो गया मतलब मेरे बॉडी तक पहुँच गया और मेरे वाटर मेरी बॉडी ने एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, मतलब मेरा हर पार्ट को वाटर मिल गया, तो वो चीज़ क्या होगी, एब्जॉर्ब होगी। तो इसी थ्रू ये क्या कर रहा है, डाइजेस्टेड फूड को एब्जॉर्ब कर लेगा, है ना।
The absorb substance are use for growth. किसमें काम आएँगे जो एब्जॉर्ब सब्सटेंस को के लिए? ग्रोथ में, उसकी ग्रोथ के लिए। जैसे कि उसकी ग्रोथ कैसे होगी, अब वो जो छोटा होगा ऑर्गेनिज्म अमीबा, वो अब क्या करेगा, छोटा तो है लेकिन वो उस सब ग्रोथ करेगा ना। ग्रोथ इसका मतलब ये नहीं कि वो लंबा होएगा, लंबा मतलब वो लंबा नहीं होगा, वो क्या करेगा ग्रोथ में उसके शामिल है। जैसे उसका डे चलता है एनर्जी मिलेगी उसको, और क्या होगा वो उसका एग होंगे उसकी जो करेगा ना आगे रिप्रोडक्शन करेगा, एग होंगे उसके जो आगे जो उसकी जनरेशन बढ़ेगी, तो वो भी ग्रोथ में आते हैं। मेंटेनेंस एंड मल्टीप्लिकेशन, मेंटेनेंस मतलब खुद को मेंटेन करके रखना, मेंटेनेंस नहीं कि मतलब खुद की जो शरीर को ब-, ब-, बनाए रखना उसके माइक्रो ऑर्गेनिज्म के। और मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन मतलब अपनी संख्या को बढ़ाना, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन एक से दो बन जाना, दो से चार बन जाना, उसको के लिए भी। The undigested residue of food expelled outside by the vacuole. जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है ना, अनडाइजेस्टेड फूड मतलब अपना जो बोलते हैं इसको क्या करते हैं, उसको उसका जो मल होगा वो कहाँ कर दिया जाएगा, आउटसाइड बाहर भेज दिया जाएगा बाय the vacuoles के थ्रू, ठीक है। और आगे देखिए, the basic process of digestion of food and release of energy is the small in all animal. जो बेसिक प्रोसेस होती है मतलब साधारण जो प्रोसेस होती है किसमें, डाइजेशन में, of food and release of energy, किसी फूड में जिसके थ्रू एनर्जी रिलीज होती है, है ना, वो the same in the all animal, कि सभी जन-, जानवरों में। In a later chapter you will learn about the transported of food absorb by the intestine. तो ये क्या कहलाता है, ये लेटर चैप्टर, जो आगे का जो चैप्टर है वो आप पढ़ोगे, ये जो ट्रांसपोर्टेड होता है किसका, फूड का, और एब्जॉर्ब कर लिया जाता है हमारे शरीर के द्वारा, इंटेस्टाइन बोलते हैं ना, अपने स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है जो फूड को, to the various part of body. और उस, उसके बाद जो इंटेस्टाइन के बारे में हमने पढ़ा था, लेकिन वो बहुत से ऐसे वेरियस पार्ट होते हैं हमारे बॉडी के जिसके थ्रू भी क्या होता है, एब्जॉर्ब कर लिया जाता है हमारा फूड। तो उसके बारे में आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे, ठीक है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। तो कल हम पढ़ेंगे की और टर्म्स के बारे में, ठीक है। तो आपका चैप्टर फिनिश हो गया आज, तो उसके बाद की और टर्म्स पढ़ेंगे, उसके बाद इसके वो क्वेश्चन एंड आंसर पढ़ेंगे। Thank you.